Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। और फ्रेंड्स, यहाँ पर एक और अपडेट railway की तरफ से आ चुका है। और जैसा कि railway ने एक शॉर्ट नोटिस डाल के बताया था कि टेक्नीशियन की जो वैकेंसी है वो बहुत जल्द जारी की जाएगी, तो यहाँ पर जो टेक्नीशियन की वैकेंसी है उसका ऑफिशियल नोटिस जारी हो चुका है। और 9000 के करीब यहाँ पर टोटल टेक्नीशियन की वैकेंसी जो है, आ, वो बताई गई है। और बाकी जो शेड्यूल है पूरा एग्जाम का वो भी यहाँ पे जारी कर दिया गया है। तो कौन सी वेबसाइट पर आया है, क्या है पूरा अपडेट, चलिए देखते हैं और उसके बाद हम लोग बात करेंगे बाकी टॉपिक्स पर। तो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक नहीं किया है, साथ ही टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। फ्रेंड्स, अगर आप railway के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको ये तो पता ही होगा कि रीजनिंग और मैथमेटिक्स का जो पोर्शन है वो लगभग सभी एग्जाम्स में सेम ही रहता है। तो अगर आप रीजनिंग और मैथमेटिक्स की बहुत बेहतर तैयारी करना चाहते हैं तो किरण पब्लिकेशन की तरफ से रीजनिंग और मैथमेटिक्स के लिए दो बुक आती हैं। मैथमेटिक्स में 10,000 क्वेश्चन और रीजनिंग वाली में 8,700 क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। 1996 से लेकर अभी तक जितने एग्जाम हुए सभी के क्वेश्चन यहाँ पर चैप्टर वाइज और टाइप वाइज अरेंज किए गए हैं विद सॉल्यूशन। अगर आप लोग railway का कोई भी एग्जाम देना चाहते हैं तो ये दो बुक आपके लिए सफिशियंट है, आपके नज़दीकी बुक स्टोर पर इजीली अवेलेबल भी है और इससे आप लोग कंप्लीट तैयारी अपने railway एग्जाम्स की कर सकते हैं। साथ ही आप लोग इसको ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा। तो सबसे पहले तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं, जो नोटिस है वो आरआरबी इलाहाबाद की वेबसाइट पर आया है, क्योंकि लास्ट जो नोटिस आया था एलपी वाला, जब मैंने वीडियो बनाया था काफ़ी लोग बोल रहे थे कि फेक है। तो यहाँ पर आरआरबी इलाहाबाद की वेबसाइट पर जैसे ही आप लोग आएंगे और यहाँ पर जो है आपको ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। 31 जनवरी 2024 को यहाँ पर सी एन दो दो हज़ार चौबीस recruitment of technician tentative timelines यहाँ पे जारी कर दी गई है। ये वाला नोटिस है, इसको जो है आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए ये 2024 की दूसरी वैकेंसी है, इसलिए इसका आ, जो नंबर है वो भी आप देख सकते हैं, दो दो हज़ार चौबीस करके इसका नंबर है। और आगे हम लोग बात कर लेते हैं यहाँ पर क्या कुछ बताया गया है। तो ये देखिए नोटिफिकेशन, और यहाँ पर बोला गया है government of India ministry of railway railway recruitment board C N दो दो हज़ार चौबीस recruitment of technician tentative timeline यहाँ पे जारी हुई है। सबसे पहले यहाँ पर ब्रेकिंग अपडेट जो है वो है नंबर ऑफ वैकेंसीज, यहाँ पर बताई गई है अबाउट 9000, यानी कि देखो कहीं ना कहीं जो स्टूडेंट का प्रोटेस्ट है उसका प्रेशर आप लोग समझ लो, या फिर यूनियंस का जो प्रेशर है वो आप समझ लो। तो यहाँ पर वैकेंसीज भी इन्होंने बता दी है नोटिफिकेशन आने से पहले ही कि 9000 के आसपास यहाँ पर वैकेंसीज हम निकालने वाले हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं जो एएलपी की पोस्ट है उससे छात्र बिल्कुल नाखुश हैं। और यहाँ पे इसीलिए उन्होंने बताया कि 9000 हम वैकेंसी निकाल लें, जिससे छात्र जो है थोड़ा सा चाहे शांत हो जाए, ऐसा railway को लगता है। हालांकि जो एएलपी की वैकेंसी है वो फिर भी बहुत कम है, और अगर टेक्नीशियन की भी देखा जाए तो ये भी बहुत ही कम है, लेकिन फिर भी आप कह सकते हैं कि 9000 वैकेंसी यहाँ पे लगभग आ रही हैं। फर्स्ट पॉइंट में कहा गया है publication of notification in employment news फरवरी 2024, यानी कि अगले महीने में ही आपका जो डिटेल नोटिफिकेशन है वो भी जारी कर दिया जाएगा। और मैंने मॉर्निंग वाले टेक्नीशियन का जो वीडियो बनाया था, मैंने उसमें आपको यही बात बताई थी कि 10,000 के अराउंड आपको वैकेंसीज देखने को मिल सकती है और फरवरी में नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है, क्योंकि कुछ यूट्यूब चैनल्स पर ऐसा बताया जा रहा था कि 20,000 वैकेंसी आएगी, लेकिन ऐसा नहीं है। मैंने 10,000 के अराउंड आपको बताई थी, लगभग वही वैकेंसी यहाँ पर नोटिफाई की गई है। सेकंड पॉइंट में कहा गया submission of online application March April, तो आपका जो है फरवरी में वैकेंसी आएगी और एप्लीकेशन फॉर्म आपके मार्च और अप्रैल से भराए जाएंगे। तो मार्च अप्रैल अगर यहाँ पे लिखा हुआ है तो मान के चलो कि जो वैकेंसी है वो आपका फरवरी लास्ट में आएगी, तभी यहाँ पर मार्च अप्रैल तक आपके फॉर्म भराए जाएंगे। तो फरवरी स्टार्टिंग में वैकेंसी नहीं आ सकती। इस नोटिस के अनुसार आपकी जो वैकेंसी है वो फरवरी के लास्ट तक ही आएगी। थर्ड पॉइंट में कहा गया है the computer based test CBT are tentatively scheduled to be held between October and December, यानी कि यहाँ पर जो सीबीटी है वो अक्टूबर से लेकर दिसंबर के बीच में आपका कराया जाएगा। अब देखो railway की बात यहाँ पर खुद ही पकड़ी जा रही है। जिस तरह से कहा जा रहा है कि हम एग्जाम कैलेंडर को फॉलो करेंगे, तो आप देखिए मार्च अप्रैल में फॉर्म भरा के ये अक्टूबर दिसंबर में इसका पेपर करा रहे हैं। उसके बाद इसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, मेडिकल, तो कहाँ से एक साल के अंदर ये भर्ती पूरी कर लेंगे, बिल्कुल भी संभव नहीं है। आगे इन्होंने कहा है shortlist for document verification will be release in February 2025, यानी कि जो इसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो फरवरी 2025 तक जाएगा। तो पूरा एक साल यहाँ पर लगेगा इस भर्ती को कंप्लीट होने में। और मैं आपको फिर से कह दूँ ये कैलेंडर बिल्कुल भी railway में फॉलो होना पॉसिबल ही नहीं है जैसा ये लोग कह रहे हैं। आगे बोला गया है the centralised employment notice for the next cycle of recruitment to the post of technician is provisionally plan for issue in April 2025, यानी कि जो अगली वैकेंसी टेक्नीशियन की है वो अप्रैल 2025 में निकाली जाएगी। यहाँ पर देख लीजिए आज की डेट का नोटिस है और ये सारी बातें यहाँ पर बताई गई हैं। तो शॉर्ट में भी आपको बता देता हूँ, यहाँ पर इन्होंने 9000 के राउंड पद निकालने की बात कही है। फरवरी लास्ट में नोटिफिकेशन, मार्च अप्रैल में फॉर्म भराया जाएगा, अक्टूबर से दिसंबर के बीच में एग्जाम कह रहे हैं, और अगली जो वैकेंसी है वो ये लोग कह रहे हैं कि अप्रैल 2025 में हम निकाल देंगे। बाकी जो इसका डीवी है वो फरवरी 2025 में। तो ये railway की तरफ से बड़ा अपडेट आया है और लगातार अपडेट्स आ रहे हैं क्योंकि कहीं ना कहीं railway के ऊपर भी प्रेशर है। जो छात्रों ने प्रदर्शन किया है उसके कारण ये नोटिस आ रहे हैं। आप इस बारे में क्या राय रखते हैं, क्या आप इतनी वैकेंसी से संतुष्ट हैं या फिर नहीं, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और ऐसी अपडेट्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।